हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू एक इंडियन घर आज हम आप लोगों बताने जा रहे हैं बन गोबी की सब्जी आए देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन चीजों की जरूरत है पाव किलो कोबी की सब्जी इसे हमने अच्छी तरह से वाश करके काट लिया है दो मीडियम साइज प्याज इसे भी हमने काट लिया है एक बड़ा टमाटर इसे भी काट ले चार हरी मिल्स इसे बीच में से इस तरह कट कर ले और कड़ी पत्ता नमक स्वाद अनुसार वन टीस्पून हल्दी और एक अंड़ा पतेली को हमने फ्लेम पे रख दिया है अब हम इसमें डालेंगे वन टेबल इस्पून आयल तेल प्यास को नरम होने तक हम इसे पकाना है इसे अच्छी तरह से मिला लें प्यास अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुके है नरम पड़ चुके है अब हम इसमें डालेंगे टमाटर और हरी मिल्च इसे भी हमें सॉफ्ट होने तक पका लेना है तमाटर भी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुके है अब हम इसमें डालेंगे कोवी इन सब चीजों का अच्छी तरह से मिला लें दो मिनिट अच्छी तरह से मिला लेने के बाद हम इसमें आप डालेंगे नमक और हल्दी नमक डालने से यह और अच्छी तरह से जली से पक जाती है हल्दी डालने के बाद अब इसे और अच्छी तरह से मिला लें सब चीजें अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है अब हम इसमें हल्का सा पानी मिलाकर हल्का सा पानी छुड़ककर इसे पांक मिनिट टक शिलो फ्लेम पे पकने देंगे गोबी अच्छी तरह से पक चुकी है अब हम इसमें अड करेंगे अंड़ा अंड़े को अच्छी तरह से फेट लिया है अब इसे इसमें डाल दे और एच भी दो मिनिट तक इससे अच्छी ताइसे स्लो फ्लेम पे पका ले इससे अच्छी ताइसे मिलाते रहे अंडा डालने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है अगर आपको अंडा इसमें पसंद नहीं तो आप इसमें क्रश करके खोपरा भी डाल सकते हैं दो मिनिट इससे अच्छी ताइसे पका लेना और यह अच्छी ताइसे बन चुकी है अब हम इसका फ्लेम बन कर देंगे तैयार है हमारी बन गोबी की सबसी यह बहुत इजी रेसिपी है आप इसे जरूर ट्राइ कीजिए अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आये तो प्लीज लाइक करें शेर करें और सब्सक्राइब करें थैंक्यू थैंक्यू